हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाऊँगी वाइट सॉस पास्ता, जो कि खाने में बहुत ही मज़े का बनता है और इसको बनाना भी उतना ही आसान है, जल्दी से बन भी जाता है, टाइम नहीं लगता इसको बनाने में। तो फिर चलो शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम पास्ते को उबाल लेंगे। तो इसको उबालने के लिए इधर मैंने एक पैन में ले लिया है पानी और उसमें मैं ऐड कर रही हूँ ऑयल और इसमें डालूँगी थोड़ा सा नमक। जब इसमें पानी उबलने लगेगा तो फिर हम पास्ता ऐड कर देंगे। पहले नहीं ऐड करना है पास्ते को, नहीं तो वो नीचे चिपक जाता है पैन में। तो इधर पानी उबलने लगा है और मैं इसमें पास्ता ऐड कर दे रही हूँ और इसको बीच बीच में इस तरह से चलाते रहना है, नहीं तो ये चिपक जाएगा नीचे। और फिर इधर मैंने इसकी सॉस बनाने के लिए एक कढ़ाई ले ली है जिसमें मैं बटर ऐड कर रही हूँ। इसमें बटर थोड़ा सा ज़्यादा ऐड करना है और फिर उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी कद्दूकस किया हुआ लहसुन। जैसे ही लहसुन थोड़ा सा लाल हो गया, मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच मैदा। मैदे को थोड़ी देर इस तरह से इसमें पका लेना है, हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा तो इसमें ऐड कर देंगे दूध। दूध ऐड करने के बाद इसको अच्छे से चलाते रहना है। तो इसका काफ़ी अच्छा सा एक सॉस बन जाता है। इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं, काफ़ी थिक सा अच्छा सा। तो इस तरह से इसको बराबर चलाते रहना है। उसके बाद फिर इसमें ऐड कर रही हूँ नमक और फिर इसमें मैं ऐड कर रही हूँ ऑरिगेनो, पिज़्ज़ा ऑरिगेनो या आपके पास जो भी हो वो डाल सकते हो। मैंने इधर पिज़्ज़ा चिली फ्लेक्स ले लिया, उसको भी ऐड कर दे रही हूँ। अगर आपके पास ये अवेलेबल नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। और फिर मैंने डाला इसमें काली मिर्च का पाउडर। उसके बाद फिर ऐड कर दे रहे हैं पास्ता, जो कि मैंने उबाल कर छान लिया था। और इसको इस तरह से चलाते रहना है, अच्छे से मिक्स कर लेना है। ऊपर से मैं चीज़ ऐड कर रही हूँ, मेरे पास चीज़ स्लाइस थी तो मैंने वही डाल दिया। आपके पास जो भी चीज़ अवेलेबल हो वो डाल सकते हैं या फिर स्किप भी कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है चीज़ डालना। और ये बहुत ही प्यारा सा बनकर रेडी होता है। और आप चाहें अगर आपको थोड़ा स्पाइसी पसंद है तो लाल मिर्ची पाउडर भी डाल सकते हैं इसमें। और फिर मैं ऊपर से इसको गार्निशिंग के लिए भी वही ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ। इसको मैंने सर्व कर लिया है। काफ़ी अच्छा सा ये बनकर रेडी होता है, खाने में बहुत मज़े का बनता है। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा शुगर भी ऐड कर सकते हैं। बस खाइए, एंजॉय करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए।